हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूध आपका स्वागत है हमारे चैनल में न्यूजिलैंड के आल राउंडर जिमी निशम सोशल मीडिया पर सबसे जादा फॉलो किये जाने वाले क्रिकिटर्स में से एक माने जाते हैं उनका चाम ही कुछ ऐसा है कि लड़कियों को दिवाना ही कर देता है वहीं हाली में पाकिस्तान की टीवी आक्टरस सेहर शिनवारी ने जिमी के एक ट्वीट पर कमेंट करके कुछ ऐसी बात बोल दी जिसे सुनकर आप भी हक्के वक्के रह जाएंगे सेहर ने लिखा कि क्या आप मेरे भविशे में होने वाले बच्चों के पिता बनना चाहोगे जिसके बाद सेहर के इस कमेंट का रिप्लाई जिमी ने भी किया उन्होंने लिखा कि मैं वास्तव में महसूस करता हूँ कि इमोजी अनावश्यक्त है यानि साफ साफ जिमी ने माडम शिनवारी का दिल तोड़ दिया है और उनका ये प्रपोजल भी रिजेक्ट कर दिया है उन्होंने पूरे स्ट्वीट में सिर्फ इमोजी को लेकर बात की है आपको बता दें जैसे ही शिनवारी ने ट्वीट किया था वैसे ही भारत की यूजर्स ने उन्हें आड़े हाथ ले लिया किसी ने कहा कि जिमी को टेर्रिस पैदा करने का कोई भी शौक नहीं है तो किसी ने कहा कि हारदिक पांडिया को ट्राइ करो वो लाइन लगा देंगे इसके बाद सहर शिनवारी ने एको ट्वीट किया और लिखा की जिमी मिशन ने मेरे मेरिश प्रकोजल वाले ट्वीट पर रिप्लाइ क्या कर दिया इंडिया में जैसे किसी ने मिर्चियों की बढ़साथ कर भी जीमी को बता रहे हैं किस से दूर रहो ये टेर्रिस कंट्री की है जैसे सच में मुझसे शादी करने के लिए त्यार हो गया हो आपको बता दे जीमी अपने बहतरीन खेल के लिए तो जाने ही जाते हैं इसके साथ ही वो अपने मजाख किया ट्वीट्स की वज़ा से भी सुर्ख्यों में बने रहते हैं हाली में उन्होंने विराज कोली पर एक ट्वीट किया था जिसके बाद कुछ लोगर ने उनके इस मजाख को समझा था तो किसी ने घरी-खोटी सुना डारी थी वैसे आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और स्पोर्ट से जड़ी खबरों को जामी के लिए आप हमारे साथ बन खबर